नमस्कार दोस्तों, वेदांता जिंक की बड़ी खबर के साथ साथ दो और बड़ी कंपनियों का बड़ी न्यूज लाया हूँ और उसके साथ साथ 35 कंपनियों का dividend न्यूज लाया हूँ। इसलिए आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए और आपसे गुजारिश है कि पूरी वीडियो देखें। बोर्ड द्वारा शेयरधारक मूल्य को अनलॉक करने के लिए कारपोरेट पुनर्गठन को मंजूरी दिए जाने के बाद हिंदुस्तान जिंक के शेयरों में उछाल आया है। प्रबंध प्रबंधन विकल्पों के मूल्यांकन में सहायता के लिए बाहरी सलाहकारों की नियुक्ति करेगा और साथ में निदेशक मंडल को आगे की रणनीति के बारे में जानकारी देगा। बोर्ड द्वारा शेयरधारक मूल्य को अनलॉक करने के लिए उचित कारपोरेट पुनर्गठन अभ्यास का मूल्यांकन करने के लिए निदेशकों की समिति को अधिकृत करने के बाद हिंदुस्तान जिंक के शेयर छः प्रतिशत अधिक कारोबार कर रहा है। विचार यह है कि कंपनी के जस्ता और सीसा, चांदी और रिसाइकलिंग व्यवसाय के लिए अलग अलग कानूनी संस्थाओं को अनलॉक किया जाए। बोर्ड द्वारा उल्लिखित रणनीतिक उद्देश्यों में शामिल है। शेयरधारकों के लिए मूल्य अनलॉक करें। ऐसे व्यवसायों का का निर्माण जो विशिष्ट बाजार स्थितियों का बेहतर लाभ उठाने और दीर्घकालिक विकास प्रदान करने की स्थिति में हो। व्यवसाय के आधार पर उपयुक्त पूंजी संरचना और पूंजी आवंटन नीतियाँ। प्रबंधन विकल्पों की मूल्यांकन की सहायता के लिए बाहरी सलाहकारों की नियुक्ति करेगा और साथ में निदेशक मंडल को आगे की रणनीति के बारे में जानकारी देगा। हिंदुस्तान जिंक के शेयर चार फीसदी बढ़कर तीन सौ नौ रुपया पचास पैसा पर कारोबार कर रहे हैं। प्रक्रिया में वेदांता के शेयर शुक्रवार को सात प्रतिशत की बढ़त के साथ कारोबार कर रहे हैं, जिससे सात दिन की गिरावट से यह सिलसिला टूट गया है। यह 2023 में स्टॉक के लिए सबसे अच्छी एक दिन की बढ़त भी है। दिन के इस समय स्टॉक अपने 20 दिन के औसत से 70 प्रतिशत अधिक वॉल्यूम भी वॉल्यूम भी बढ़ गया है। हिंदुस्तान जिंक में वेदांता की चौंसठ दशमलव नौ फीसदी नौ दो फीसदी हिस्सेदारी है। यह प्रमोटर के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि उन पर छः दशमलव चार बिलियन डॉलर का कर्ज है। उन्हें कुछ संपत्तियाँ बेचने की आवश्यकता हो सकती है।
इसलिए अलग अलग कंपनियों के तहत अलग अलग व्यवसाय होने से उनके लिए यह चुनना आसान हो जाता है कि कौन सा व्यवसाय रखना है और कौन सा बेचना है। राकेश ने कहा। गोइंडा एडवाइजर्स और अरोड़ा सीएनबीसी टीवी 18 से बातचीत में यह बात कही। उन्होंने कहा, खुदरा शेयरधारकों के लिए अगर वे इसे बनाए रखते हैं तो एक वैल्यू अनलॉकिंग होती है, क्योंकि होल्डिंग कंपनी की छूट चली जाती है। यह दोनों दृष्टिकोण के लिए उचित है, खुदरा शेयरधारकों के साथ साथ प्रमोटरों के दृष्टिकोण से भी। हिंदुस्तान जिंक की किसी भी योजना के लिए बोर्ड से अनुमोदन की आवश्यकता होगी, जिसमें सरकार के नामित व्यक्ति भी शामिल होंगे। जून तिमाही के शेयर होल्डिंग पैटर्न के आधार पर सरकार के पास हिंदुस्तान जिंक में उनतीस दशमलव पाँच दो फीसदी पाँच चार फीसदी हिस्सेदारी है। इस साल जनवरी में वेदांता ने घोषणा की थी वह अपने अंतर्राष्ट्रीय जिंक परिसंपत्ति को दो दशमलव नौ आठ बिलियन डॉलर में अपनी सहायक कंपनी हिंदुस्तान जिंक को हस्तांतरित करेगी। हिंदुस्तान जिंक में वेदांता की चौंसठ दशमलव नौ दो फीसदी हिस्सेदारी है। इस लेन देन से मूल्य अनलॉक होगा हो, होना, अंतर्राष्ट्रीय जिंक परिसंपत्तियों का मुद्रीकरण होना और हिंदुस्तान जिंक के लिए पर्याप्त तालमेल होना था। आखिरकार यह सौदा सफल नहीं हो सका। तीन मार्च को सीएनबीसी टीवी 18 को दिए एक इंटरव्यू में वेदांता के चेयरमैन अनिल अग्रवाल ने सर, सरकार को चेतावनी दी थी कि डील के बिना हिंदुस्तान जिंक बंद होना शुरू हो जाएगा। वेदांता के पास हिंदुस्तान जिंक में चौंसठ दशमलव नौ फीसदी हिस्सेदारी है और अगर वह हिस्सा वेदांता के शेयरधारकों को वितरित किया जाता है तो उनके लिए बड़ा मूल्य अनलॉक होगा, क्योंकि हिंदुस्तान जिंक का बाजार पूंजीकरण वेदांता से कहीं आगे है। इसलिए उस पहलू से यह सकारात्मक है। दूसरे सरकार को बेचने की ज़रूरत है, लेकिन मुझे नहीं लगता वेदांता के पास उस हिस्सेदारी को बेचने के लिए बोली लगाने का साधन है। इसलिए इसे खुदरा निवेशकों आदि को बेचना होगा। अगर फ्री फ्लोट हिंदुस्तान जिंक में बढ़ता है तो यह अधिक निवेश योग्य हो, जा, हो जाता है, गोइंडिया के अरोड़ा ने कहा। यह हिंदुस्तान जिंक एक कंपनी के रूप में अस्थिर हो गई है। पिछले कुछ वर्षों में उत्पादन वृद्धि धीमी रही और कंपनी के लिए एक बड़ी चुनौती यह है कि वे खनन कार्यों में बहुत अधिक निवेश नहीं कर सकते, क्योंकि उनके पास 2030 तक की समय सीमा है जब खदानें फिर से नीलामी की जाएगी, इसलिए वे बड़ा निवेश जोखिम नहीं लेते हैं। जब वे 2030 के आगे खदान के जीवन को को आश्वस्त नहीं है, जाहिर है वे इसे पाने के लिए प्रमुख दावेदार होंगे, धातु विश्लेषक राहुल जैन ने कहा।
अब अगली खबर, बढ़ सकता है सभी शेयरों का प्राइस, एक्सपर्ट ने कहा खरीद लें। दोस्तों पूरी जानकारी आपको दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों अगर आप भी प्रॉफिट वाले शेयर ढूंढ रहे हैं तो देखिए एक्सपर्ट ने आज कौन से शेयर खरीदने की सलाह दी है। गुरुवार को लगभग एक फीसदी की गिरावट के बाद आज ग्लोबल मार्केट में पॉजिटिव रुझानों रुझानों के बीच शेयर बाजार की शुरुआत तेजी के साथ हुई। आज बीएसई सेंसेक्स एक सौ तिरासी दशमलव नौ आठ अंक यानी जीरो दशमलव दो फीसदी की बढ़त के साथ पैंसठ हज़ार छः सौ बिरानवे दशमलव तीन शून्य के स्तर पर खुला। वहीं एनएसई निफ्टी की शुरुआत आज पैंसठ दशमलव आठ शून्य अंक यानी जीरो दशमलव तीन चार फीसदी की बढ़त के साथ उन्नीस हज़ार पाँच सौ नवासी दशमलव तीन शून्य के स्तर पर हुई। एशियाई बाजारों में टोक्यो, शंघाई और हांगकांग पॉजिटिव स्तर के करीब कारोबार कर रहे हैं। गुरुवार को अमेरिकी बाजार हरे निशान में बंद हुए थे। एक्सचेंज डेटा के मुताबिक विदेशी संस्थागत निवेशकों एफआईआई ने गुरुवार को तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ दशमलव दो दो करोड़ रुपए की इक्विटी बेची। आज कौन सी शेयर खरीदने चाहिए खरीदनी चाहिए? उनतीस सितंबर को सीएनबीसी आवाज़ के खास शो खिलाड़ी नंबर वन पर मार्केट एक्सपर्ट ने बताया कि आज कौन से शेयर खरीदने पर आपको मुनाफा हो सकता है। एक्सपर्ट ने सलाह दी है कि मुनाफा कमाने के लिए आप Jindal stainless, Eris life sciences, Sun pharma और गेल के शेयर खरीद सकते हैं। देखिए इनका टारगेट प्राइस और स्टॉप लॉस कितना है। अरुण कुमार मंत्री के पसंदीदा शेयर, पहला शेयर जिंदल स्टेनलेस है। इस पर राय है कि आप खरीदें। टारगेट प्राइस इसका पाँच सौ पाँच रुपया प्रति शेयर है और स्टॉप लॉस चार सौ साठ रुपया प्रति शेयर है। दूसरी कंपनी इरिस लाइफ साइंसेस है, इस पर भी राय है कि आप खरीदें। इसका टारगेट प्राइस नौ सौ नब्बे रुपया प्रति शेयर है और इसका स्टॉप लॉस आठ सौ अट्ठासी रुपया प्रति शेयर है। अगले हैं रुचित जैन, इनके पसंदीदा शेयर है सन फार्मा। इस पर राय दिए हैं खरीदने की। एक हज़ार दो सौ बीस रुपया प्रति शेयर का टारगेट प्राइस दिया गया है और एक हज़ार एक सौ चालीस रुपया प्रति शेयर स्टॉप लॉस दिया गया है। अगले हैं हैरिस जुजरे के, इनका पसंदीदा शेयर गेल है। इस पर राय दिए हैं कि इन्हें आप खरीदिए खरीदिए और टारगेट प्राइस एक सौ इकतीस रुपया प्रति शेयर दिए हैं और स्टॉप लॉस एक सौ इक्कीस रुपया प्रति शेयर दिए हैं। अब तीसरी खबर।
अपर सर्किट स्टॉक्स, कंपनी को मिला ऑर्डर, शेयर पर लगा अपर सर्किट। दोस्तों पूरी जानकारी आपको दी जाएगी इस बारे में, लेकिन आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों अपर सर्किट स्टॉक ऑर्डर मिलने की खबर के बाद शेयर में जोरदार तेजी आई है। शेयर चौवालीस रुपये उछल गया है। इसके बाद शेयर पर अपर सर्किट लग गया है। ये कंपनी एमको एलेकॉन है। कंपनी को इंद्रदीप कंस्ट्रक्शन से 60 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। Company coal mining machine supply करेगी। ये 31 दिसंबर 2024 से पहले करना है। इस खबर के बाद शेयर में अपर सर्किट लग गया है। यहाँ आपको बता दें, शेयर में में जब सिर्फ खरीदार होते हैं तो शेयर पर ट्रेडिंग रुक जाती है। शेयर ने एक महीने में 20 फीसदी, जनवरी से सितंबर तक 100 फीसदी, एक साल में 150 फीसदी, तीन साल में 200 फीसदी का रिटर्न दिया है। कारोबारी साल 2022-23 की अप्रैल जून तिमाही में के मुकाबले में कारोबारी साल 2023-24 की अप्रैल जून तिमाही में कंपनी का मुनाफा एक दशमलव तीन शून्य करोड़ रुपए से बढ़कर पाँच दशमलव तीन छः करोड़ रुपए हो गया। इस दौरान आमदनी तीस दशमलव सात आठ फीसदी बढ़कर तैंतालीस दशमलव सात आठ करोड़ रुपए हो गई। प्रमोटर्स की कंपनी में हिस्सेदारी चौहत्तर दशमलव जीरो छः फीसदी है। बीती पाँच तिमाही में इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। अच्छी बात यह है कि जून तिमाही में कंपनी के प्रमोटर्स का एक भी शेयर गिरवी नहीं था, जबकि मार्च तिमाही में चार दशमलव छः आठ फीसदी हिस्सेदारी गिरवी रखी थी। क्या करती है एमको एलेकॉन? एमको एलेकॉन इंडिया लिमिटेड भूमिगत और ओपन कास्ट खदानों के लिए इक्विपमेंट बनाती है और मार्केटिंग करती है। वल्लभ विद्यानगर आनंद गुजरात में स्थित एमको एलेकॉन 15 एकड़ में फैला हुआ है। एमको एलेकॉन इंडिया लिमिटेड ने सबसे पहले भूमिगत कोयला और धातुई खदानों को आंशिक रूप से यंत्रीकृत करने के लिए भारत के side dump loader SDL, load haul dumper LHD और रॉकर शॉवेल लोडर का टेक्नोलॉजीज पेश की थी, तब से बाजार में टॉप पर है। अब dividend न्यूज़। पहली कंपनी आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड इंश्योरेंस है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी dividend रिजल्ट की मीटिंग 27 अक्टूबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम जेनसॉल इंजीनियरिंग लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एसेलिया सॉल्यूशंस लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार पाँच सौ सोलह रुपया प्रति शेयर है। यह तीस रुपया प्रति शेयर DIVIDEND देगी। इसकी एक्स डेट छः अक्टूबर है। अगली कंपनी का नाम निप्पॉन लाइफ इंडिया एएमसी है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ बत्तीस रुपया प्रति शेयर है। इस स्टॉक की DIVIDEND रिजल्ट की मीटिंग तीस अक्टूबर को रखी गई है। अगली कंपनी का नाम एवेंटल लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ चौंतीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोर्ड मीटिंग, जो कि बोनस इशू और रिजल्ट की मीटिंग है, यह 9 अक्टूबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम एमआरपी एग्रो है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक सौ बत्तीस रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस दो अनुपात एक की रेशियो में देगी। इसकी।